गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. आज हम बात करेंगे गॉलब्लैडर जो स्टोन है उसके पेन के कैरेक्टर, उसके अटैक के बारे में। जो गॉलब्लैडर स्टोन है particularly in North India is a very common problem. जो गॉलब्लैडर का स्टोन है वो वास्तव में एक पेन का अटैक लेके आता है। आज हम इसको साइंटिफिकली एनालाइज करने की कोशिश करेंगे। नाउ सबसे पहले समझने की जरूरत है कि गॉलब्लैडर वास्तव में क्या ऑर्गन है। ये आपको जो फोटोग्राफ में दिखाई दे रहा है ये गॉलब्लैडर का शेप है। अगर आप ध्यान से देखें तो जो गॉलब्लैडर है वो लीवर के नीचे के एरिया में राइट साइड में जहां मेरा हाथ रखा हुआ है यहां पर होता है। ये बिल्कुल लीवर के नीचे होता है। ये बहुत छोटा सा ऑर्गन है जिसकी साइज अप्रॉक्सीमेटली एक पियर के बराबर है, या जैसे नाशपाती जो फल हम लोग खाते हैं इसके बराबर होती है। इसका शेप भी कुछ-कुछ नाशपाती जैसा ही होता है एंड इसकी साइज भी लगभग उसी के बराबर होती है। इसके अंदर जो लिक्विड भरा होता है उसे बाइल कहते हैं, उसे हिंदी में पित्त भी कहते हैं। पित्त वास्तव में इसमें भरा हुआ होता है। अगर हम गॉलब्लैडर के स्ट्रक्चर को ध्यान से देखें तो ये जो फोटोग्राफ आपको दिखाई दे रहा है इसको ध्यान से देखिए। इसका एक पोर्शन है जो ऊपर का पोर्शन है दैट इज फंडस, जिसमें बाइल इकट्ठा होता है। नंबर टू जो बीच का पोर्शन है which is known as body, इसमें भी बाइल इकट्ठा होता है। जो ऊपर का पोर्शन है उसे कहते हैं नेक, उसमें भी बाइल होता है। एंड ये जो पूरा का पूरा जो गॉलब्लैडर है या पित्त है ये वास्तव में एक नली के जरिए से पित्त की नली में जुड़ा होता है और इस नली को कहते हैं सिस्टिक डक्ट। इसका मतलब है कि गॉलब्लैडर जो बाइल डक्ट है इससे जुड़ा हुआ होता है सिस्टिक डक्ट के द्वारा। ये बेसिक स्ट्रक्चर है गॉलब्लैडर का। अब आप इसको ध्यान से देखिए कि ये गॉलब्लैडर स्टोन बनते क्यों हैं। सबसे पहले समझिए कि गॉलब्लैडर में जो बाइल है वो कहां से कैसे आता है। जो बाइल है वास्तव में हमारा लीवर बनाता है। ये जो बाइल बनता है इसका काम है फैट को डाइजेस्ट करे। तो लीवर जो भी फैट आई मीन बाइल बनाता है वो पित्त की नली के जरिए से गॉलब्लैडर के अंदर आता है और गॉलब्लैडर के अंदर ये इकट्ठा हो जाता है। यहां पर ये कंसंट्रेट होता है, इन द सेंस कि ये थोड़ा सा गाढ़ा होता है और कंसंट्रेट होने से इसका जो वॉल्यूम है वो कम हो जाता है। जब हम खाना खाते हैं, जब खाने का पोर्शन खाने की थैली से आगे बढ़ता है तो हमारे गॉलब्लैडर को एक सिग्नल मिलता है कि अब खाना आ गया और बाइल की जरूरत है। तो ये जैसे ही सिग्नल पहुंचता है तो गॉलब्लैडर कॉन्ट्रैक्ट होता है और जो बाइल है वो बाइल डक्ट के थ्रू हमारी इंटेस्टाइन में आ जाता है। तो अगर हम ध्यान से देखें तो लिवर में बाइल बना, वो आके जो है गॉलब्लैडर में इकट्ठा हुआ, वहां पे कंसंट्रेट हुआ और जब हमने खाना खाया तो खाने में जो फैट है उसको वास्तव में डाइजेस्ट करने के लिए गॉलब्लैडर ने कॉन्ट्रैक्ट किया और बाइल को इंटेस्टाइन के अंदर भेजा। तो ये वास्तव में एक जो ना फ्लो की चैनल है जो हमारे जो intestine, bile duct, bile I mean gall bladder, liver, ये एक फॉलो करता है फैट को डाइजेस्ट करने के लिए। ना क्यों बनता है स्टोन?
Stone तभी डेवलप होना चालू होगा अगर आपका जो गॉलब्लैडर है उसके अंदर जो बाइल है उसकी जो कंसिस्टेंसी है वो थिक हो जाएगी, यानी जो बाइल है वो गाढ़ा होने लगेगा। अगर बाइल किसी भी कारण से गाढ़ा होने लगेगा तो वास्तव में उसमें क्लम्प्स बन जाएंगे या छोटी-छोटी गांठें जैसी बन जाएंगी, या धीरे-धीरे उसमें रेत जैसी बनना चालू हो जाती है जिसे कहते हैं स्लज। अगर ये स्लज लंबे समय तक बनेगी तो sludge over a period of time convert हो जाती है स्टोन्स में। ऐसे ही अगर किसी भी कारण से गॉलब्लैडर की जो फंक्शनिंग है वो पुअर हुई, जैसे गॉलब्लैडर के अंदर बाइल है उसको हर बार जो बाइल है उसको भेजने के लिए कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ता है, अगर इसका कॉन्ट्रैक्शन पुअर हुआ तो भी जो बाइल है वो पूरी तरह से खाली नहीं हो पाता है, तो भी स्टोन बनने की जो प्रक्रिया है वो चालू हो जाएगी। इसका मतलब यह है कि गॉलब्लैडर में स्टोन दो ही कंडीशंस में बनेंगे, या गॉलब्लैडर के अंदर की जो बाइल है वो ज्यादा गाढ़ा हो गया या उसकी कंसिस्टेंसी थिक हो गई, या जो गॉलब्लैडर की फंक्शनिंग है वो पुअर हो गई एंड उसका जो कॉन्ट्रैक्शन है वो स्लो हो गया। जब ऐसा होता है तो स्टोन फॉर्मेशन होते हैं। जो स्टोन है वो सिंगल हो सकता है, जो स्टोन है वो कई सारे हो सकते हैं, जो स्टोन्स हैं वो छोटे-छोटे हो सकते हैं, स्टोन सॉलिटरी होकर कभी-कभी बहुत बड़ा हो सकता है, इतना बड़ा हो सकता है इसकी साइज गोल्फ बॉल के बराबर हो सकती है। तो मल्टीपल हो सकते हैं या सॉलिटरी हो सकते हैं। नाउ किस टाइप के स्टोन्स होते हैं ये, ये किस तरह के स्टोन्स हैं? डोमिनेटली जो स्टोन्स है वो दो तरह के माने जाते हैं। Number one is the cholesterol stones. जो कोलेस्ट्रॉल स्टोन्स हैं ऑन एन एवरेज जितने भी स्टोन्स होते हैं उसके अप्रोक्सीमेटली 80% जो स्टोन्स हैं they are the cholesterol stones. ये हरे कलर के होते हैं, कुछ येलो स्टोन लेके होते हैं। These are the most common stones. The other ones are the pigment stone जो बिलिरुबिन के चलते बनते हैं। ये डार्क कलर होते हैं, ये डार्क येलो या ब्लैकिश कलर लेके चलते हैं। ये 5 से 20% आई मीन इंसिडेंस है over of all the stones. तो डोमिनेटली जो स्टोन है वो कोलेस्ट्रॉल है। इसके अलावा कुछ स्टोन होते हैं जिन्हें कहते हैं मिक्स्ड स्टोन, जिसमें कोलेस्ट्रॉल भी होता है और उनमें पिगमेंट भी होता है। जब भी गॉलब्लैडर स्टोन की बात आती है तो ये क्वेश्चन हमेशा आता है कि वास्तव में गॉलब्लैडर का जो स्टोन है उसके रिस्क में है कौन, किसे होते हैं गॉलब्लैडर स्टोन। अगर हम गॉलब्लैडर स्टोन को देखें तो पांच चीजों को आपको याद करने की जरूरत है। Number one, they're more common in females, वो मेल्स के कंपैरिजन में फीमेल्स को ज्यादा होते हैं। Number two, they're more common after the age of 40 years. इसका मतलब है कि 40 ईयर के बाद ज्यादा होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि 40 ईयर्स के आई मीन नीचे नहीं होते हैं। ये फर्टाइल फीमेल्स में ज्यादा देखे जाते हैं। ये फैटी फीमेल्स या जो ओबेसिटी ज्यादा है, जिनका बीएमआई ज्यादा है, उनमें ज्यादा पाए जाते हैं। ये पहले माना जाता था कि वास्तव में जो व्हाइट पॉपुलेशन है उसमें ज्यादा है, बट आज की तारीख में मैं अगर कहूं तो इसका इंसिडेंस जो एशियन कंट्रीज हैं, जो ब्लैक पॉपुलेशन है या जो है ना उस तरह की पॉपुलेशन है उसमें भी उतना ही ज्यादा है। तो this does not hold true. And number 6 is the family history.
अगर किसी भी फीमेल की मदर को भी गॉलब्लैडर स्टोन था, देन द पॉसिबिलिटी इज कि आपको भी जो है गॉलब्लैडर स्टोन हो जाएगा। तो इसलिए family history, female, 40, fertile, fat and fair, these are the areas जहां गॉलब्लैडर का जो स्टोन है उसके ज्यादा होने की संभावना होती है। हमेशा कुछ अंडरलाइंग डिजीजेस होती हैं जो रिस्क खड़ा करती हैं कि गॉलब्लैडर का स्टोन तो नहीं हो जाएगा। जैसे जो हीमोलिटिक डिसऑर्डर्स हैं, आपने सुना होगा कि एक हीमोलिटिक एनीमिया होता है, जैसे सिकल सेल एनीमिया होता है, थैलेसीमिया होता है, इनमें हमेशा पॉसिबिलिटी ज्यादा होती है कि गॉलब्लैडर का स्टोन डेवलप तो नहीं हो जाएगा। ऐसे ही लिवर सिरोसिस की बीमारी में there is always a risk कि गॉलब्लैडर का स्टोन ना डेवलप हो जाए। ऑल दोज फीमेल्स जो बर्थ कंट्रोल पिल लेती हैं या ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स लेती हैं, वो हमेशा रिस्क में होती हैं गॉलब्लैडर स्टोन्स के। ऐसे ही अगर आप सडन वेट लॉस करते हैं बाय डाइटिंग, तो you are always at risk of developing a gallbladder stone. Now gallbladder का जो स्टोन का जो अटैक है वो क्यों आता है और इसको ट्रिगर करता कौन है वास्तव में? अगर हम ध्यान से देखें कि जो स्टोन्स हैं वो साइलेंटली गॉलब्लैडर में बैठे रहते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के, अगर आपको स्टोन डेवलप हो गए हैं तो। लेकिन किसी भी कारण से स्टोन है वो यहां से मूव होकर सिस्टिक डक्ट में जाके अटक जाता है या गॉलब्लैडर की नेक में जाके अटक जाता है, तो गॉलब्लैडर पूरा का पूरा ब्लॉक हो जाता है। अगर गॉलब्लैडर ब्लॉक हो जाएगा, उसकी आउटलेट ब्लॉक हो जाएगी, तो गॉलब्लैडर डिस्टेंड होने लगेगा। अगर गॉलब्लैडर डिस्टेंड होने लगेगा तो स्ट्रेच होगा और उसमें कुछ इंफेक्शंस होने लगेंगे जिसे कहते हैं कोलिसिस्टाइटिस। जब भी इस तरह की प्रॉब्लम होती है कि जो गॉलब्लैडर का स्टोन है वो नेक या सिस्टिक डक्ट में जाकर स्टक हो जाता है, तब वास्तव में दर्द का जो अटैक है वो आके खड़ा हो जाता है आपके सामने। जो यूजुअल प्रेसिपिटेशन है वो हमेशा हाई फैट डाइट से आते हैं कि आपने कुछ हाई फैट डाइट ली जिसने स्टोन के अटैक को प्रेसिपिटेट किया। लेकिन ये जो अटैक्स हैं बिना किसी प्रेसिपिटेटिंग फैक्टर के भी आ सकते हैं। तो जब भी गॉलब्लैडर के स्टोन के अटैक की हम बात करते हैं तो हमें कुछ चीजों पर ध्यान देने की जरूरत है कि इसकी पेन की साइट क्या है, इसका पेन का कैरेक्टर क्या है, इस पेन का रेडिएशन कहां हो रहा है, इसके एसोसिएटेड सिम्टम्स क्या हैं और इसके वैसे कौन से फैक्टर्स हैं जो इसको रिलीव करते हैं या कौन से फैक्टर हैं जो इसको एग्रीवेट करते हैं। अगर हम ध्यान से देखें साइट को, तो the most common site is the right hypochondrium, जहां मेरा हाथ रखा हुआ है, but it comes in the epigastrium as well. तो या तो यहां आएगा या आ-, यहां आएगा। कभी-कभी ये मिड चेस्ट में आ जाता है, बिल्कुल बीच मिड चेस्ट में पेन हो सकता है। एंड कभी-कभार ये दर्द यहां आ जाता है, वो बिल्कुल ऐसा मिमिक करने लगता है जैसा कि हार्ट अटैक का पेन होता है। तो साइट का जहां तक सवाल है तो इधर हो सकता है, इधर हो सकता है, इधर हो सकता है या यहां भी हो सकता है। तो these are the common sites for the pain. अगर हम कैरेक्टर को ध्यान से देखें, ये जो दर्द है ये अचानक आता है, ऑल ऑफ ए सडन। ये वास्तव में डोमिनेंटली नाइट में आता है, 12 बजे रात के बाद। आपने खाना खाया, इसके बाद आप सोए, एक डेढ़ से दो घंटे के आसपास यूजुअली ये पेन का अटैक आता है। ये यूजुअली आता है अगर आपने रात में हाई फैट डिनर लिया है तो। ये कंटिन्यूअस पेन है, ये रुक रुक के मरोड़े वाला पेन नहीं है। और ये जो दर्द यहां से होता है ये अनबियरेबल है और उसकी टेंडेंसी होती है कि ऊपर की तरफ चढ़ता है, नीचे की तरफ जाने की कोशिश नहीं करता है। तो अगर कोई भी दर्द मिडिल ऑफ द नाइट में आया जो ऊपर की तरफ चढ़ रहा है तो आपको सोचने की जरूरत है कि कहीं ये गॉल ब्लैडर का पेन तो नहीं है। ये कंटिन्यूअस पेन होगा, रुकने वाला नहीं है, अनरिलेंटिंग सीवियर पेन होगा। जहां तक रेडिएशन का सवाल है, ये पेन यहां से सीधा पीछे की तरफ महसूस होगा आपको, ये चेस्ट के इस तरफ जाएगा, ये इसके इस तरफ जाएगा, ऊपर की तरफ चढ़ेगा और कभी-कभार आपको लगेगा कि राइट साइड का जो शोल्डर है ये शोल्डर में भी पेन हो रहा है, तो ये रेडिएट होता है शोल्डर में। अगर हम एसोसिएटेड सिम्टम्स की बात करें तो इसके साथ में वॉमिटिंग होगी या नौशिया होगा, इसके साथ में फीवर आ सकता है। अगर स्टोन स्टक हुआ और बाइल डक्ट पर अगर इसने प्रेशर डाला तो हल्की सी जॉन्डिस हो सकती है। एंड अगर ये अटैक लंबे समय चला तो यहां पे छोटी सी गांठ महसूस हो सकती है। एक पैरालिटिक आलियस डेवलप हो जाता है, तो ज्यादा देर तक चला तो पेट का जो है वो डिस्टेंडेड हो सकता है। तो ये एसोसिएटेड सिम्टम्स हैं, but the most common symptoms are vomiting, nausea, fever and jaundice जो इस अटैक के साथ में आते हैं। नाउ क्या कोई एग्रीवेटिंग या रिलीविंग फैक्टर्स हैं? कोई स्पेसिफिक रूल नहीं है। लोगों का ऐसा ऑब्जर्वेशन है कि कभी अगर वॉमिटिंग हो जाती है एक दो तो उससे दर्द में कुछ कमी आ जाती है, बट ऐसा कोई रूल नहीं है। एक्चुअली अगर अनबियरेबल पेन है तो इसको पेन किलर चाहिए, चाहे तो ओरल पेन किलर चाहिए अगर आप वॉमिटिंग ज्यादा नहीं है, otherwise it is the injectable pain killers जो इस अटैक को अलग करता है, बिकॉज अटैक की सीवियरिटी हमेशा ज्यादा होती है। जो एग्रेवेटिंग जो फैक्टर्स हैं उनमें high fat diet is the most common aggravating factor जो हमको समझने की जरूरत है। लेकिन एक बार अगर कोलिसिस्टाइटिस डेवलप हुई, गॉलब्लैडर में स्वेलिंग हुई, गॉलब्लैडर में इंफ्लेमेशन हुआ, तो इतना ज्यादा पेन होने लगता है कि फिर आप अगर मूव भी करते हैं, बेंड फॉरवर्ड करते हैं, तो आपको दर्द बढ़ने लगता है। तो कोई एग्रेवेटिंग या रिलीविंग फैक्टर्स नहीं है, बट इन चीजों को आपको ध्यान देने की जरूरत है। तो अगर आप गॉलब्लैडर के उसको आई मीन स्टोन के पेन को ध्यान से देखें तो ये अनबियरेबल पेन है। ये वास्तव में यहां से यहां चालू होता है, इन ऊपर की तरफ चढ़ने की कोशिश करता है, ये रेडिएट होता है तो पीछे की तरफ जाता है, बट ये इस जो दाईं तरफ का जो शोल्डर है इसमें भी जा सकता है। And the most common associations are कि इसके साथ में वॉमिटिंग होगी, नौशिया होगा, फीवर आएगा, जॉन्डिस हो सकती है। इन सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि जो दर्द आता है most commonly in females and most commonly in the middle of the night, आपके हाई फैट डाइट खाना खाने के बाद जब आपकी नींद लगी उसके एक से डेढ़ घंटे के बाद। तो अगर इस तरह का दर्द आपको अटैक में आ रहा है in the middle of the night तो आपको गॉलब्लैडर स्टोन के अटैक के बारे में सोचने की जरूरत है। अगर इस अटैक को समझने में यह वीडियो आपको हेल्प करता है तो उसको जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, kanpur.